हेलो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है HDFC Bank. तो HDFC Bank का फुल डिटेल आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। HDFC Bank सरकारी है या प्राइवेट, HDFC Bank किस देश की बैंक है, इसकी स्थापना कब हुई थी, इसका मुख्यालय कहाँ है और भारत में HDFC Bank के एटीएम मशीन कितने हैं। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा जिससे आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले HDFC Bank का फुल फॉर्म जान लेते हैं क्या होता है। हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कॉरपोरेशन यानी आवास विकास वित्त निगम। तो इसका फुल फॉर्म तो आपको पता चल ही गया। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। HDFC Bank सरकारी है या प्राइवेट जानते हैं। HDFC Bank सरकारी बैंक नहीं है। HDFC Bank एक प्राइवेट सेक्टर की बैंक है जो कि काफ़ी अच्छी बैंक की लिस्ट में इसका नाम आता है। आपको ये पता चल ही गया होगा कि HDFC Bank एक प्राइवेट बैंक है। तो चलिए और भी इसके बारे में मज़ेदार जानकारी जानते हैं। HDFC Bank एक प्राइवेट बैंक है और इसमें रविवार को तो छुट्टी रहती ही है, साथ में इसमें शनिवार को भी छुट्टी रहती है और अगर महीने में कोई त्यौहार आता है तो उसकी भी एक बैंक में छुट्टी रहती है। तो यदि आपको HDFC Bank में अगर कोई काम से जाना पड़ता है तो आप दिन में नाइन थर्टी ए एम से फोर पी एम बजे के बीच आप जा सकते हैं, आपको तब बैंक खुली मिलेगी और आप अपना कोई भी बैंक का काम करा पाएंगे। तो चलिए अब जानते हैं HDFC किस देश की बैंक है। तो HDFC Bank भारत देश की ही एक प्राइवेट सेक्टर की बैंक है और उन्नीस सौ चौरानवे के बाद धीरे-धीरे इस बैंक में काफ़ी बदलाव किए गए और आज HDFC Bank की छवि एक भरोसेमंद और काफ़ी फास्ट काम करने वाली बैंक में शामिल होती है। तो आप ये मान सकते हैं कि HDFC Bank एक स्वदेशी बैंक है मगर एक प्राइवेट बैंक भी है। तो आपको इतना अच्छे से समझ आ गया होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। HDFC Bank की स्थापना कब हुई थी? HDFC Bank की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में मुंबई महाराष्ट्र में की गई थी और फिर HDFC Bank को धीरे-धीरे अलग-अलग शहरों में और राज्यों में भी स्थापित किया गया और फिर HDFC Bank के ग्राहक काफ़ी ज़्यादा मात्रा में बढ़े। फिर समय के साथ HDFC Bank की सभी सर्विस काफ़ी अच्छी बनाने लगी। तो चलिए अब जानते हैं HDFC Bank का मुख्यालय कहाँ है। HDFC Bank का मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है, क्योंकि यहाँ से ही HDFC Bank की शुरुआत हुई थी और अभी तो सभी राज्यों में और बड़े-बड़े शहरों में HDFC Bank के बड़े बैंक होते हैं, जहाँ पर सभी तरह का मैनेज का काम होता है। अब जानते हैं भारत में HDFC Bank के एटीएम मशीन कितने हैं। तो भारत में HDFC Bank के एटीएम कार्ड के मशीन की संख्या चौदह हज़ार से भी ज़्यादा है और HDFC Bank भारत में कुल दो हज़ार सात सौ चौंसठ शहरों में पाँच हज़ार पाँच सौ से भी ज़्यादा ब्रांच के साथ अपनी सेवा दे रहा है। तो I hope आपको HDFC Bank के बारे में फुल डिटेल आपको पता चल गया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.